हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एपिकल सेल थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे। टिश्यूज़ या जो ऊतक प्लांट्स में पाए जाते हैं वो हमने डिटेल में हम कर चुके हैं। हमने तरह तरह के जो टिश्यूज़ हैं वो देखे, किस प्रकार के होते हैं, उनकी संरचना। अब जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो है Apical meristems का। ये बहुत मुख्य मेरिस्टम्स होते हैं प्लांट के, जिनसे प्लांट की वृद्धि होती है। ये दोनों, ये जो है ये रूट में भी पाए जाते हैं और शूट में भी। तो दोनों ही ओर, क्योंकि प्लांट जो है पादप बढ़ता है, जड़ जो है वो भी बढ़ती है और तना जो है वो भी बढ़ता है, तो ये केवल एपिकल जो है मेरिस्टम है उसके द्वारा संभव होता है। तो ये एपिकल जो मेरिस्टम है, ये यदि हम रूट में देखें तो मेरिस्टम या विभज्योतक जिसे हम कहते हैं, वो रीजन जिसमें कि हमेशा जो कोशिकाएँ हैं वो वृद्धि करती रहती हैं, विभाजित होती रहती हैं और वृद्धि होती रहती है, जिससे कि रूट और शूट बढ़ते रहते हैं आकार में। तो रूट में, जड़ में हम देखें तो इस प्रकार की संरचना पाई जाती है। रूट कैप्स से ढका हुआ ये मेरिस्टम रीजन रहता है। तो ये जो रीजन है ये है जिसको हम रूट मेरिस्टम कहते हैं। और इसी प्रकार यदि हम ये देखिए इसकी संरचना डिटेल में दिख रही है, रूट कैप दिखाई दे रहा है, उसके अंदर ये जो संरचना है वो दिखाई दे रही है रूट मेरिस्टम की, Apical meristem की। अब ये हम लेते हैं shoot apical meristem. Shoot apical meristem जैसे कि इस चित्र में दिखाई दे रहा है, ये ये वाली जो संरचना इतनी ये है शूट Apical meristem. तो ये इसके डिटेल में हम पढ़ेंगे कि कौन-कौन सी थ्योरी जो है वो दी है और आ, कैसे ये आ, समझाती हैं कि किस प्रकार डिवीज़न होता है। तो ये जो विभज्योतक या मेरिस्टम है, इनकी तीन मुख्य थ्योरीज हैं। पहली है apical cell theory. Apical cell theory या शीर्षस्थ कोशिकावाद, ये नगेली द्वारा 1878 में या दिया गया था। और ये जो है इसके अनुसार एक कोशिका होती है जिसको हम एपिकल इनिशियल कहते हैं, ये टेट्राहेड्रल आकार की होती है और इससे आ, सारी और कोशिकाओं का निर्माण होता है। पर ये जो थ्योरी है ये लोअर प्लांट्स यानी कि क्रिप्टोगैम्स के लिए उपयोग में आती है, क्योंकि जो हायर प्लांट्स हैं, विकसित पौधे हैं, उनमें कई कोशिकाएँ पाई जाती हैं, एक ही कोशिका नहीं रहती। तो दूसरी जो जैसे कि इस चित्र में दिखाई दे रहा है, ये tetrahedral cell theory, apical cell theory होती है। दूसरा जो है वो है histogen theory. Histogen theory Hanstein द्वारा प्रतिपादित की गई थी 1868 में, और इनके अनुसार इन्होंने इसको शीर्ष को चाहे रूट हो या शूट हो तीन रीजन्स में बांटा, डर्मेटोजन, पेरिब्लम और प्लूरोम। डर्मेटोजन जो है या जिसको हम त्वचाजन कहते हैं, वो त्वचा जैसे कि नाम से पता चल रहा है एपिडर्मिस को उत्पन्न करती है। ये एंटीक्लाइनल डिवीजन्स इसमें होते हैं, अपतनिक डिवीजन्स पाए जाते हैं और ये बाह्य परत जो है जिसको एपिडर्मिस हम कहते हैं उसका निर्माण करती है। तो डर्मेटोजन। दूसरा जो है वो है प्लूरोम या रमजन। रमजन या प्लूरोम जो है वो क्या करती है, ये इसके संवहन ऊतक को उत्पन्न करती है। Primary vascular tissue, pith, medullary rays, pericycle, ये चीज़ें प्लूरोम से उत्पन्न होती हैं। और जो तीसरा है वो है पेरीब्लेम। पेरीब्लेम जो है वो वलकुटजन जिसे हम कहते हैं, यह त्वचाजन एवं रमजन के बीच में उपस्थित होती है और ये बहुस्तरीय होती है और इससे वलकुट का निर्माण होता है। तो हैंस्टीन के अनुसार तीन क्षेत्र हैं जिनको अलग-अलग हम बांट सकते हैं। पर ये जो हैंस्टीन का सिद्धांत है इसमें मुख्य जो तथ्य सामने आते हैं वो ये हैं कि सभी विभज्योतिकी कोशिकाएँ जो है वो विभेदन की समान क्षमता रखती हैं और एक क्षेत्र जोन की शीर्ष जो विभज्योतक दूसरे क्षेत्र के द्वारा निर्धारित क्षेत्र में भी कोशिकाओं का योगदान दे सकते हैं। अनेक पौधों में रमजन रम या जिसे हम स्टील कहते हैं के अतिरिक्त कॉर्टेक्स भी बनाता है। अनेक आवर्त बीजी पादपों एवं अनावृत बीजियों में इन परतों अथवा क्षेत्रों का स्पष्ट विभेदन नहीं होता है। उपरोक्त कारणों से ऊतक जन सिद्धांत की मान्यता समाप्त हो गई। अब तीसरा जो है वो है इसलिए तीसरा जो सिद्धांत है वो है ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी, जो श्मिट द्वारा 1924 में परिपादित किया गया था। फोस्टर ने भी इसको आ, माना और इनके अनुसार दो मुख्य शीर्ष के भाग में विभाजित किया जा सकता है। ट्यूनिका ट्यूनिका जो है एक अथवा अधिक विभज्योतकी परतों से बनी होती है जो बाहर बाहरी परतें बनाते हैं। इसकी कोशिकाएँ आकार में छोटी होती हैं एवं निश्चित क्रम में व्यवस्थित होती हैं। अधिकांशतः ये कोशिकाएँ एंटीक्लाइनल डिवीजन्स जो हैं वो उनमें होते हैं और ये अपेक्षाकृत जो है अभिरंजन यदि हम करें तो गहरे रंग में रंगती हैं। दूसरा कॉर्पस या प्ररोह शीर्ष का जो कोर है वो इन कॉर्पस से बना होता है और ये जो कोशिकाएँ कॉर्पस की हैं ये वैक्यूलेटेड होती हैं, इनमें काफ़ी रसधानियाँ पाई जाती हैं और विभाजन जो है वो कई तल पे पाया जाता है। इसमें एंटीक्लाइनल, पेरिक्लाइनल हर एक तरह के डिवीजन इसमें पाए जाते हैं और ट्यूनिका परतों की संख्या एक से नौ तक भी हो सकती है। इनमें जो है वो सीजनल ग्रोथ चेंजेस जो है वो भी इसमें दिखाई देते हैं और प्लाज्मोडेस्मेटा से ये आपस में कनेक्टेड रहते हैं, जैसे कि इस चित्र में दिखाई दे रहा है कि ऊपर की एक लेयर है ये वाली, ये ट्यूनिका और ये अंदर की ये जो सारी हैं ये कॉर्पस, ये कॉर्पस थ्योरी। अब यदि हम ये देखें कि कॉर्पस जो है वो ऐसा कई जोन्स में हम फर्दर भी इसको डिवाइड कर सकते हैं कॉर्पस को, जैसे कि central mother cells, upper most zone of corpus जो होता है वो होता है, और बीच वाला पिथ या रिब मेरिस्टम होता है, और तीसरा होता है फ्लैंक मेरिस्टम। तो ये इसको हिस्टोजेनिक लेयर थ्योरी भी कहा जाता है और इसको कई साइंटिस्ट अलग से रखते हैं, पर ये जो तीन हैं ये हैंस्टीन द्वारा ही प्रतिपादित किए गए हैं। तो इनको अगर हम डिटेल में देखें तो पहला जो प्राथमिक उतन जो सेंट्रल मदर सेल्स जो हैं वो अपर मोस्ट जोन को दर्शाती हैं पिथ रिब मेरिस्टम जो है वो सेंट्रल मदर जोन को दर्शाता है और फ्लैंक मेरिस्टम जो है वो पेरिफेरल जोन को दर्शाता है। मेरिट्स को यदि हम देखें तो इसमें एक है कि कई कोशिकाएँ इसमें कही गई हैं कि होती हैं और कई प्लेन्स पे डिवीज़न होता है जो कि वास्तविक में देखा जाता है। तो इसको आजकल ये मान्य है ये थ्योरी, और क्रिप्टोगैम्स में भी ये थ्योरी जो है वो काम करती है। ये इस प्रकार इसको हम देख सकते हैं कि कैसे ये चित्र में दिखाई दे रहा है कि ट्यूनिका इनिशियल कॉर्पस ये जो है ये बीच का है, ये रिब मेरिस्टम है, ये पेरिफेरल है और ये कोशिका है। तो ये <coughs> इसके अलावा एक और थ्योरी दी गई है जिसको <coughs> एन्यू इनिशियल meristem D एटेंटे थ्योरी कहा जाता है, पर ये भी इतने मान्य नहीं है और मेनली जो हैंस्टीन द्वारा ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी है वही आजकल मानी जाती है। <coughs> अब नेक्स्ट लेक्चर में हम डिटेल में <coughs> रूट और शूट के और डिटेल्स पढ़ेंगे कि किस प्रकार इसमें विसंगतियाँ पाई जाती हैं। धन्यवाद।